हालो एंड वेलकम टू क्विक इस्टेडी ओनलाइन क्विक इस्टेडी ओनलाइन में आपका स्वागत है मित्रों इस वीडियो में एक मातुपूर्ण सोचना उत्तर प्रदेश राजा सुलेकपाल की परिक्षा को लेकर आये दिन यूट्यूब पे बहुत सारे न्यूज वाइरन हो रहे थे जैसे एकजाम पोस्पॉर्ण होगा या फिर परिक्षा की तिथी आगे बढ़ सकती है तो अब इसके रिगार्डिंग हमें आफिसियल नोटिस रिसीब हो गई है अभी 26 में तहले 16 जुलाई 2022 को आयोग की वेबसाइट पे जो है अफिसियल नोटिफिकेशन अभी अपलोड किया गया है और इसमें देखा जा सकता है कि जो परिक्षा 24 जुलाई 2022 को आयोजित की जानी थी अब परिहारे कारणों के द्रिश्टिकत अब 31 जुलाई 2022 को आयोजित की जाएगी अब परिक्षा प्रवेस पत्र निर्गत की जाने के संबंद में जो है परिक्षार्थियों को अलग से यथा समय सुचित किया जाएगा लेकिन सबसे जरूरी बात यह है कि हमें अपनी पढ़ाई को continue ही रखना है क्योंकि continuity और concentration यह दो चीजे हैं जो हमें success के नजदिक ले जाती है और यह सच बात है कि जब exam सामने होता है तो बचे हुए 2-4-6-10 दिनों में जो पढ़ाई होती है जो flow बनता है वही flow हमें success दिलाता है और confidence लाता है अपने अंदर तो overall मैं यही कहूंगा कि आप अपनी concentration and continuity लगातार बनाये रखें आंतिम समय तक अपने goal को केंदरित करके हमें रखना है तब जाके जीत हासिल होगी तो एक बार फिर आप सभी को सुबकाम ना है चनल को सबस्क्राइब कर लें और लगातार जूड़े रहें ऐसे ही big and quick updates के साथ आपका बहुत धन्यवाद